दुआ करता हूं कि सलामत रहे हिम्मत तुम्हारी, दुआ करता हूं कि सलामत रहे हिम्मत तुम्हारी, यह एक चिराग कई आंधियों पे भारी है। जय हिंद dear students, welcome to phrasal verb day 19। Day 19 में आपका स्वागत है। कहने का अर्थ ये था, ये जो मैंने motivation के लिए आपको कहा कि अगर आपके अंदर हिम्मत है, हिम्मत बची हुई है, तो कोई भी चीज़ आपने खोया नहीं है। क्योंकि अगर हिम्मत है तो आप किसी भी चीज़ को जब चाहेंगे, जब से शुरू करेंगे, हासिल करके रहेंगे। तो हिम्मत बनाए रखिए और ज़बरदस्त पढ़ाई करते रहिए। तो let us start phrasal verb day 19 शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। Let us start. आज का फर्स्ट फ्रेजल वर्ब आपके लिए रहा डेट बैक। डेट बैक मतलब पहले का होना, belong to an earlier time, existed since a particular time या belong to an earlier time, पहले समय का होना या पुराना होना, उसे कहते हैं डेट बैक। दो तीन बार ये फिलर में और cloze test में आपको दिख जाएगा। इसे एग्जांपल समझिए डेट बैक से। The town dates back to Roman times, the town dates back to Roman times, मतलब वह जो शहर है वह बहुत ही रोमन रोमन साम्राज्य के समय का है, या बहुत ही पुराना वो शहर है रोमन समय का, रोमन साम्राज्य जो था उस समय का है। तो डेट बैक मतलब पुराना होना या एक पुराने समय का होना। नेक्स्ट आइए, डॉन ऑन या डॉन अपॉन एक ही अर्थ देता है। डॉन ऑन या डॉन अपॉन का अर्थ होता है टू बिगिन टू अंडरस्टैंड, समझ में आना, समझ में आना, डॉन ऑन या अपॉन। एग्जाम्पल देखिए, it suddenly it suddenly dawned on me that my girlfriend had duped me. Dupe का अर्थ होता है चीट, धोखा देना। ड्यूप मतलब चीट, धोखा देना। तो अचानक मुझे समझ में आया था कि मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझे धोखा दे दिया था। अचानक मुझे समझ में आया था कि मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझे धोखा दे दिया था। तो डॉन ऑन या अपॉन का अर्थ होता है कोई भी चीज अचानक समझ में, मतलब समझ में आना। अचानक क्या, नॉर्मल जब हम समझना शुरू करते हैं तो उसी को हम डॉन ऑन या अपॉन कहते हैं। नेक्स्ट आइए, 83 डील इन, डील इन बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज्यादा आ चुका है, मतलब सात आठ बार तो एग्जाम में आप बोल ही सकता है। डील इन, डील इन का अर्थ होता है व्यापार करना, टू ट्रेड, टू ट्रेड मतलब वस्तुओं का व्यापार करने को हम डील इन कहते हैं। हाँ, व्यापार करना, टू ट्रेड। एग्जाम्पल देख लीजिए, he deals in watches, he deals in watches मतलब वह घड़ियों का व्यापार करता है। नेक्स्ट है ये डील विथ, ये भी इंपॉर्टेंट है उतना ही। डील विथ का अर्थ होता है टू मैनेज या टू हैंडल, जिसे आप कह सकते हैं निपटना या फिर सामना करना या संभाल लेना। निपटना, सामना करना, संभाल लेना, मैनेज, हैंडल, ये सब होते हैं डील विथ। एग्जाम्पल समझिए डील विथ का, I have to deal with my girlfriend's brother, I have to deal with my girlfriend's brother, मतलब मुझे अपने गर्लफ्रेंड प्रेमिका के भाई से निपटना है, मतलब आप जैसे भी निपटिए भाई, मतलब एक एग्जाम्पल है जिससे कि आपको लर्न हो सके। जैसे नहीं कहते हैं I have to deal with this problem, मुझे इस समस्या से निपटना है, तो किसी भी सिचुएशन से, किसी भी व्यक्ति से निपटना है आपको, हैंडल करना है उसे, तो डील विथ का प्रयोग करिए। नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब आपका रहा डिसाइड ऑन या upon, to choose carefully. Decide on बोलिए या डिसाइड अपॉन बोलिए, एक ही अर्थ देता है, टू चूज केयरफुली इसमें होना चाहिए था। सावधानी पूर्वक चुनना, सावधानी पूर्वक निर्णय लेना या सावधानी पूर्वक चुनना। एग्जाम्पल देखिए डिसाइड ऑन या अपॉन का, have you decided on a name for the baby, क्या तुमने बच्चे के लिए नाम चुन लिया है या निर्णय ले लिया है, क्या तुमने बच्चे के लिए नाम चुन लिया है, तो डिसाइड ऑन या अपॉन। नेक्स्ट आइए 186, डेल्व इनटू, बहुत ही इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो। फिलर में previous year में दो तीन बार तो आपको मिनिमम दिखेगा और cloze test में भी कहीं कहीं पे भी है। डेल्व इनटू मतलब टू एग्जामिन केयरफुली, गहन शोध करना, छानबीन करना, बहुत ज्यादा ध्यानपूर्वक जो है, सावधानी पूर्वक जो हम छानबीन करते हैं या शोध करते हैं, उसी को हम कहते हैं डेल्व इनटू। एग्जाम्पल समझिए, I don't like to delve in, delve too deeply into her past. I don't like to delve too deeply into her past. मुझे उसके पास्ट में ज्यादा शोध करना पसंद नहीं है, क्योंकि सबका पास्ट अपना अपना होता ही है। तो अगर आप किसी के साथ आए हैं तो अभी से अगर वो आपके साथ ईमानदार रहे वही बहुत है। पास्ट में किसने क्या किया है वो कौन जानता है। तो इसलिए डेल्व इनटू मतलब शोध करना या बहुत ही ज्यादा छानबीन करना। नेक्स्ट, डिप्राइव ऑफ बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब आज का जो फ्रेजल वर्ब का सेशन है इसमें बहुत सारे ऐसे ऐसे, मतलब 10 में से मुझे 5-6 ऐसे लग रहा है जो बहुत ही ज़्यादा एग्जामिनेशंस में पूछे जा चुके हैं। मतलब अभी तक में आप कह सकते हो कि एक दिन के अंदर 10 फ्रेजल वर्ब में ये अभी तक का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसमें से बहुत सारे फ्रेजल वर्ब आ चुके हैं। Deprive of, sorry, deprive of, D E P R I V, deprive of मतलब छीन लेना, वंचित कर देना, ले लेना, मतलब टेक अवे पोसेशन, अधिकार संपत्ति या कोई भी चीज को ले लेना, छीन लेना या वंचित कर देना। Deprive of. This government, example समझिए, this government has deprived minorities of their rights, मतलब यह सरकार ने माइनॉरिटीज जो है अल्पसंख्यकों के अधिकारों को छीन लिया है। इस सरकार ने अल्पसंख्यकों के अधिकारों को छीन लिया है या वंचित कर दिया उन्हें अधिकारों से। एग्जाम्पल है सिर्फ। नेक्स्ट, डिराइव फ्रॉम, मतलब जब किसी चीज की कहीं से उत्पत्ति होती है, कम फ्रॉम समथिंग, किसी चीज से उत्पत्ति होना। डिराइव फ्रॉम, कम फ्रॉम, किसी चीज से उत्पत्ति होना। एग्जाम्पल समझिए, लिट्टी चोखा, बस एक फन के लिए मैंने लिखा है क्योंकि मुझे इसका इतिहास तो नहीं पता, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि litti chokha has derived from Bihar, मतलब लिट्टी चोखा की उत्पत्ति कहां से हुई है? बिहार से। जैसे बोलेंगे छोला भटूरा, तो भाई वो थोड़ा पंजाब वंजाब साइड का है, तो दही, दूध दही हरियाणा साइड में है। Delhi का जाएंगे तो Delhi में सब चीज़ें हैं, क्योंकि Delhi में तो सभी जगह के हमारे लोग रहते हैं, तो छोला भटूरा भी बहुत चलता है, फ्राइड राइस भी चलता है, चिकन टिक्का भी चलता है, चिकन कबाब भी चलता है, नान भी चलता है, तंदूर भी चलता है। तो Delhi तो दिल वालों की है, जो मुझे लगता है। चलिए next, descend into. Descend into का अर्थ होता है और खराब हो जाना, मतलब पहले ही खराब था और ज्यादा खराब हो जाना, जिसे हम हिंदी में कहते हैं बदतर हो जाना, नहीं कहते बद से बदतर हो गया, मतलब और खराब हो जाना। टू बिकम वर्स, बदतर हो जाना। Descend into. Example, the situation rapidly descended into a riot, मतलब वो जो सिचुएशन था, स्थिति थी, वो तुरंत ही एक दंगे में बदल गया था। मतलब ऑलरेडी कुछ झमेला था और वो तुरंत ही वो दंगे फसाद में बदल गया। राइट मतलब दंगा फसाद, तो डिसेंड इनटू मतलब और खराब हो जाना। आज का last phrasal verb die down. Die down बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पीछे अभी जा चुका है। डाई डाउन का अर्थ होता है कम हो जाना, रिड्यूस।
कोई भी चीज जो पावर, प्रभाव या कोई भी चीज का जो इफेक्ट घटता है उसी को हम कहते हैं डाई डाउन, टू रिड्यूस, कम हो जाना। Example, my reputation has not died down. वो व्यक्ति कह रहा है कि मेरी जो प्रतिष्ठा है वो कम नहीं हुई है, मेरी प्रतिष्ठा कम नहीं हुई है। तो डाई डाउन का अर्थ होता है कम होना या घट जाना। तो ये रहा आज का फ्रेजल वर्ब। उम्मीद है कि आपको समझ आया हो। इसे नोट करके याद जरूर कर लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन चल रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।